I P L दो हज़ार तेईस तो आपको याद होगा, फाइनल मैच में सी एस के को जीत मिली थी, लेकिन सबसे ज्यादा लाइमलाइट में रही थी rivaba jadeja, Ravindra Jadeja की पत्नी। सी एस के के नायक कहे जाने वाले रविंद्र जडेजा की पत्नी पल्लू ओढ़े आई और अपने पति को जीत के बाद जश्न मनाते हुए गले लगाया। ये तस्वीर सोशल मीडिया पर खूब वायरल हुई थी और rivaba jadeja की काफी तारीफ भी हुई थी। लेकिन एक बार फिर से rivaba jadeja अब सुर्खियों में है। कारण काफी अलग है। आगे बढ़ने से पहले आपको ये भी बता देते हैं कि rivaba jadeja सिर्फ रविंद्र जडेजा की पत्नी ही नहीं बल्कि भाजपा विधायक भी हैं और इस बार जिस विवाद से उनका नाम जुड़ा है वो उनके गुस्से और राजनीति को लेकर है। पूरा मामला क्या है वो आपको बताएंगे, लेकिन गुस्से में तमतमाती rivaba jadeja का ये वीडियो पहले आप देखिए।
સળગાવવા વાળા તમે છો ને, હવે ઠારવાનો પ્રયત્ન કરો. અને ક્યારના કહે છે કે બંધ કરી દો, બંધ કરી દો, બંધ કરી દો. અમુક લોકોને ભાન નથી પડતી હોતી અને બહુ સ્માર્ટ બનવા જાય છે. આ આ શબ્દ અત્યારે જાહેર કરતા બેન આવા મને મને એમ્બેરેસિંગ ફીલ થાય છે.
नमस्कार, मैं हूं आपके साथ मेघना सचदेवा। आप मुझे देख रहे हैं LokmatHindi पर। तमाम देश दुनिया की खबरें और जानकारी भरी वीडियोस के लिए हमारे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें, बेल आइकन को भी जरूर दबाएं। दरअसल शहीदों को श्रद्धांजलि देने के लिए एक कार्यक्रम का आयोजन किया गया था। गुजरात में इस कार्यक्रम में rivaba jadeja, मेयर, सांसद तमाम लोग पहुंचे थे, लेकिन अचानक कुछ ऐसा हुआ कि सब लोग हैरान रह गए। rivaba jadeja कहने लगी, तू औकात में रहे, और इस वीडियो के वायरल होने के बाद बवाल मच गया। लेकिन पूरा मामला क्या है विस्तार से आपको हम बताते हैं। भाजपा के जामनगर से विधायक rivaba jadeja ने हाल ही में अपनी पार्टी की सांसद poonamben maadam द्वारा कथित तौर पर ताना मारे जाने के बाद अपना आपा खो दिया। वायरल वीडियो में उन्हें शहर की नगर निगम मेयर बीना कोठारी और सांसद poonamben मैडम दोनों भाजपा नेताओं के साथ बहस करते हुए देखा जा सकता है। रिवाबा रविंद्र जडेजा की पत्नी हैं और पिछले साल गुजरात के जामनगर उत्तर से चुनी गई थी। भाजपा नेता ने कहा कि जब उन्होंने शहीद सैनिकों को सम्मान देने के लिए अपने जूते उतारे तो सांसद poonamben मैडम ने उन पर ताना मारा और कहा कि वो ओवर स्मार्ट हैं। अगर rivaba jadeja के इस लड़ाई के बाद आए बयान पर गौर किया जाए तो उन्होंने ये साफ तौर पर कहा कि हुआ कुछ ऐसा था कि इस कार्यक्रम में मेयर और सांसद दोनों मौजूद थी, लेकिन जब शहीदों को श्रद्धांजलि देने की बात आई तो रिवाबा ने अपने जूते उतारे, लेकिन बाकी सांसद और मौजूद लोगों ने अपने जूते नहीं उतारे। इस दौरान उन्हें सांसद द्वारा ताना मारा गया कि रिवाबा जूते उतारकर ओवर स्मार्ट बन रही हैं। तो रिवाबा ने कहा कि अब बात मेरी सेल्फ रिस्पेक्ट पर आ गई थी और इसीलिए मुझे बोलना पड़ा। जामनगर उत्तर के विधायक ने आरोप लगाया कि सांसद ने उन पर ताना मारते हुए उन्हें ज्यादा स्मार्ट कहा और ऐसा करते हुए रिवाबा ने उन्हें सुन लिया।
रिवाबा ने कहा, जब हम खड़े थे मैंने सांसद को ऊंची आवाज में ये कहते हुए सुना कि प्रधानमंत्री और राष्ट्रपति भी ऐसे कार्यक्रम में अपने जूते नहीं उतारते, लेकिन कुछ अज्ञानी लोग चालाकी से काम लेते हैं। मुझे उनकी टिप्पणी पसंद नहीं आई, इसलिए मैंने आत्मसम्मान के कारण बात की। क्या मैंने चप्पल उतारकर गलती की? रिवाबा ने मीडिया से बातचीत करते हुए ये सवाल भी पूछा। सांसद पूनम बेन के साथ तो उनकी बहस हुई ही थी, लेकिन रिवाबा ने इस बीच मेयर के साथ भी तू तू मैं मैं की। इसका वीडियो भी सोशल मीडिया पर वायरल हुआ है। इसको लेकर रिवाबा को लोग ट्रोल भी कर रहे हैं कि आखिर वो मेयर से इस तरह कैसे बात कर सकती हैं। बताया जा रहा है कि इस पूरे मामले में रिवाबा मेयर पर इसलिए भड़क गई क्योंकि वो पूनम बेन के समर्थन में बोल रही थी। हालांकि इस वीडियो में ये भी सुना गया है कि जब पूनम बेन उन्हें समझाती हैं कि शहर की मेयर हैं और रिवाबा उनसे ऐसे बात नहीं कर सकती, तो वो उन पर भी भड़क जाती हैं और दोनों महिलाओं के साथ रिवाबा की ये तू तू मैं मैं कैमरे में कैद हो जाती है और फिर वायरल हो जाती है। आपको बता दें कि पिछले चुनाव में भाजपा की ओर से वो चुनावी मैदान में उतरी थी और जामनगर उत्तरी सीट एक बार फिर से रिवाबा के चलते भाजपा के खाते में ही आई थी। फिलहाल के लिए इस वीडियो में इतना ही। तमाम देश दुनिया की खबरों के लिए LokmatHindi पर बने रहें।